तो भैया आज हमारे पास wagon r का vxi model जो कि इस कार का most value for money variant रहने वाला है। तो इस वीडियो में बात करेंगे इस कार के सभी डिटेल्स के बारे में, सभी features के बारे में, एक्सटीरियर एंड इंटीरियर लुक्स के बारे में। तो ओवरऑल कंप्लीट डिटेल review करने वाले हैं इस कार का, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहने वाली है। शुरू करते हैं सबसे पहले इस कार के प्राइस को लेके। तो इस कार के बेस मॉडल के एक्स शोरूम प्राइस रखे गए हैं 5.55 lakh rupees ex showroom price and इस पर्टिकुलर मॉडल के प्राइस हैं 6 lakh rupees ex showroom price. Car हमें एजीएस मॉडल के साथ भी अवेलेबल देखने को मिल जाती है, 5 स्पीड गियर बॉक्स के मैनुअल ट्रांसमिशन वाला और ऑटोमेटिक के ट्रांसमिशन के ऑप्शन भी इस कार के अंदर अवेलेबल देखने को मिल जाते हैं। कार का साइज दिखने में काफ़ी बड़ा लगता है और इस प्राइस रेंज के हिसाब से ये कार काफ़ी ज़्यादा स्पेशियस कार भी है। और अभी मेनली बात कर लेते हैं कार के इंजन स्पेसिफिकेशंस के बारे में। तो wagon r के अंदर हमें दो टाइप के इंजन ऑप्शन अवेलेबल देखने को मिल जाते हैं। पहला है 1 लीटर का पेट्रोल इंजन एंड दूसरा है 1.2 लीटर वाला पेट्रोल इंजन जो कि स्विफ्ट वाला ही रहने वाला है। और ये पर्टिकुलर मॉडल आता है 1 लीटर के पेट्रोल इंजन के साथ जो कि के टेन सी सीरीज वाला पेट्रोल इंजन है एंड ये पावर जनरेट करता है 66 bhp की एंड 89 Nm का टॉर्क जनरेट करने में ये कार का इंजन सक्षम भी है। बाकी इस कार का इंजन काफ़ी ज़्यादा रिफाइंड रहने वाला है, काफ़ी ज़्यादा स्मूथ इंजन जो है इसका माना जाता है। कोई भी फालतू की वाइब्रेशन वगैरह इस कार के अंदर नहीं है और इंजन भी एकदम साइलेंट ही रहने वाला है। तो अगर आप भी कोई कार देख रहे हैं 6-7 लाख के बजट में तो ये कार आपके लिए बेस्ट हो सकती है। बाकी अभी मेनली बात कर लेते हैं कार के एक्सटीरियर लुक के बारे में। तो फ्रंट साइड से शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रंट की साइड आपको हेलोजन का सेटअप मिलता है कंप्लीटली। हेलोजन में आपको इसका हेडलैम्प मिल जाते हैं। हेलोजन के अंदर इसके इंडिकेटर दिए गए हैं नीचे की साइड ही। फ्रंट ग्रिल पर इसके क्रोम फिनिशिंग के साथ ये ब्लैक की फिनिशिंग भी देखने को मिल जाती है। एंड नीचे की साइड कोई भी फॉग लैंप वगैरह इस मॉडल के अंदर नहीं आते हैं। अपर मॉडल या आफ्टर मार्केट या एक्सेसरीज में आप लगवा सकते हैं। बोनट का साइज काफी छोटा है, वाइपर भी यहाँ पर सिंपल वाले ही दिए गए हैं। एंड ओवरऑल फ्रंट लुक कुछ टाइप के निकल कर आते हैं फ्रंट की साइड। और अभी बात करें कार के साइड लुक के बारे में, तो साइड से देखने में कार काफी ज्यादा बढ़िया लगती है एंड बड़े साइज की ये डिसेंट सी कार रहने वाली है। साइड की तरफ इसका सब कुछ बॉडी कलर्ड ही मटेरियल यहाँ पर रहने वाला है। फेंडर के ऊपर इसका इंडिकेटर मिल जाता है। यहाँ पर कोई भी ORVM पर इंडिकेटर नहीं है, कंप्लीटली बॉडी कलर्ड ORVMs रहने वाले हैं विद इलेक्ट्रिकल एडजस्टमेंट के साथ ही। बाकी अभी मेनली बात कर लेते हैं कार के टायर के बारे में। तो यहाँ पर आपको आर फोर्टीन इंचेस के टायर मिल जाते हैं, स्टील रिम्स के साथ ये रहने वाले हैं, विद व्हील कैप आपको इसके साथ ही मिल जाएंगे। एंड फ्रंट दोनों ही टायर में आपको डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं। सारे ही पिलर्स आपको बॉडी कलर में मिलते हैं। अंदर की साइड डोर की साइड देखेंगे तो यहाँ पर आपको इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल के कंट्रोल मिल जाते हैं, पावर विंडो कंट्रोल्स यहीं पर ही हैं एंड लॉक अनलॉक के बटन यहीं पर ही मिल जाता है एंड ORVM के कंट्रोल करने के बटन भी यहीं पर ही मिल जाते हैं। सब कुछ हार्ड प्लास्टिक मटेरियल यहाँ पर रहने वाला है। बॉटल होल्डर मिल जाता है विद मैगजीन होल्डर के साथ ही, स्पीकर की प्लेसिंग मिल जाती है। बाकी कुछ इस टाइप का इसका स्पेशियस सा कैबिन रहने वाला है। अभी अंदर बैठ के बात करेंगे। हाइट एडजस्टेबल सीट यहाँ पर नहीं है, फैब्रिक सीट वाली ही मिलती है यहाँ पर सिंपल सी। एंड ओवरऑल साइड से देखने में कार कुछ टाइप की है। और अभी बात कर लेते हैं कार के रियर लुक के बारे में। तो रियर से देखने में कार काफ़ी ज़्यादा सिंपल सी कार लगने वाली है। कंप्लीटली हेलोजन का सेटअप यहाँ पर यूज़ किया गया है। ब्रेकिंग लाइट्स आपको हेलोजन के अंदर ही मिलती हैं एंड नीचे की साइड आपको indicator and reverse parking lamp भी आपको हेलोजन के अंदर ही देखने को मिल जाता है। बाकी कोई भी वायर वाइपर वॉशर एंड डिफॉगर यहाँ पर नहीं है, बस हाई माउंट स्टॉप लैंप अंदर की साइड ही। एंड ये क्रोम गार्निशिंग के ऊपर wagon r की बैजिंग मिल जाती है बड़ी बड़ी।
बाकी नीचे की साइड कोई बैजिंग वगैरह नहीं है, बस दो पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं, रिफ्लेक्टर्स मिल जाते हैं, नॉन फंक्शनिंग में है कम्प्लीटली। और अभी बात कर लेते हैं कार के बूट स्पेस के बारे में। तो कुछ इस तरीके से इसका ऑन करना होगा हैंडल के थ्रू एंड पीछे की साइड आपको पार्शल ट्रे मिल जाती है कम्प्लीटली। और नंबर्स के अकॉर्डिंग ये बूट स्पेस है 341 लीटर का, जो ही काफ़ी डीप स्पेस है। एंड नीचे की साइड आपको स्पेयर व्हील की प्लेसिंग मिल जाती है, स्टील रिम्स के साथ ही है, फुल साइज में ही रहने वाला है, आर फोर्टीन इंचेस के ही, जैसे कि बाहर के टायर हैं वैसा ही ये रहने वाला है। एंड पार्शल ट्रे भी है एंड कवरिंग वगैरह प्रॉपर मिल जाती है। तो कुछ टाइप का इसका बूट स्पेस। बाकी कोई स्पॉइलर वगैरह तो यहाँ पर आता ही नहीं है, ना कि यहाँ पर रूफ रेल्स भी इस मॉडल के अंदर नहीं मिलते हैं। एंटीना भी सिंपल वाला ही है। तो अभी बात करेंगे इसकी चाबी की, तो कुछ टाइप की इसकी चाबी मिल जाती है, पीछे सुजुकी का लोगो एंड यहाँ पर लॉक अनलॉक की ही यहाँ पर प्लेसिंग मिल जाती है। और अभी चलते हैं कार के इंटीरियर की तरफ। डोर हैंडल्स यहाँ पर कम्प्लीटली बॉडी कलर में ही मिलते हैं। एंड बात करेंगे अभी कार के अंदर बैठ के। तो शुरुआत करते हैं राइट साइड से। तो सबसे पहले यहाँ पर कुछ बटन्स मिल जाते हैं जो कि traction control and idle start stop का बटन, ये ट्रैफिक में काम आता है। एंड ये हेडलैम्प लेवलर का बटन हो गया। एंड इधर की साइड एक एसी वेंट दिया गया है। बाकी इसका स्टीयरिंग व्हील भी सिंपल साइड राउंड एलिमेंट के साथ ही दिया हुआ है। एंड इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी राउंड एलिमेंट के साथ ही है। अभी इसको चलाकर ऑन करके दिखाता हूँ, जिसके लिए आपको चाबी लगानी ही होगी। एंड कुछ टाइप का इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है। कोई भी टैकोमीटर वगैरह यहाँ पर नहीं है, बस स्पीडोमीटर दिया हुआ है 180 के टॉप स्पीड के साथ। एंड सभी टाइप की वार्निंग्स वगैरह यहाँ पर शो हो जाती हैं। एंड बीच की साइड डिस्प्ले मिल जाती है काइंड ऑफ, यहाँ पर आपकी फ्यूल लेवलिंग वगैरह दिखा देता है। And trip A trip B की इन्फॉर्मेशन वगैरह भी यहीं पर ही शो हो जाती है। एंड गाड़ी का माइलेज वगैरह भी यहीं से ही शो हो जाता है। इस बटन के थ्रू आप इसे कंट्रोल भी कर सकते हैं। बाकी सभी टाइप की वार्निंग्स वगैरह यहाँ पर आ जाती हैं। बाकी एस आर एस एयरबैग की बैजिंग एंड सुजुकी का लोगो एंड कुछ टाइप का इसका डैशबोर्ड लेआउट रहने वाला है, completely black and beige finishing के साथ ये रहने वाला है। एसी वेंट मिल जाता है दोनों ही साइड ये। बाकी ड्राइवर साइड वाला जो है जब चलाते हैं गाड़ी तो हाथ पर हवा आती है सीधे। अभी बात करें कार के इंफोटेनमेंट सिस्टम के बारे में, तो यहाँ पर आपको मिल जाता है टू डिन का इंफोटेनमेंट सिस्टम, जिसके अंदर हमें दो स्पीकर मिल जाते हैं। एंड इसको आप अपने फ़ोन से कनेक्ट कर सकते हैं ए यू एक्सपोर्ट के थ्रू। एंड यहीं पर ही सारे मीडिया कंट्रोल्स वगैरह दिए गए हैं। स्टीयरिंग माउंट को भी कंट्रोल नहीं मिलता है, एफएम वगैरह इसी के अंदर ही चल जाता है। एंड वॉल्यूम के डायल वगैरह भी आप यहीं से ही चेंज कर सकते हैं, मतलब वॉल्यूम अप एंड डाउन भी यहीं से ही कर सकते हैं। और नीचे की साइड आपको मिल जाते हैं ए सी कंट्रोल, जो कि मैनुअली ए सी में रहने वाले हैं, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल यहाँ पर नहीं आता है। ए सी की एयर फ्लो वगैरह को भी आप यहीं से कंट्रोल कर सकते हैं। और नीचे की साइड आपको ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट भी मिल जाता है, जिसके थ्रू आप अपना फ़ोन वगैरह भी चार्ज कर सकते हैं। यहाँ पर डीप स्पेस है, फ़ोन वगैरह रख सकते हैं। कार का सेंट्रल कंसोल कुछ इस टाइप का रहने वाला है, completely black and beige finishing के साथ। फाइव स्पीड गियर बॉक्स का मैनुअल ट्रांसमिशन वाला मॉडल आप देख रहे हैं। कप होल्डर्स मिल जाता है इधर की साइड सिंगल ही, एंड ब्रेक लीवर भी सिंपल सा ही दिया गया है। पीछे की साइड कुछ एलिमेंट वगैरह आर्मरेस्ट वगैरह नहीं है। बाकी डैशबोर्ड लेआउट तो कुछ टाइप का है। एंड ग्लव बॉक्स के बारे में बात करेंगे तो डिसेंट सा छोटा सा स्पेस मिल जाता है, अंदर की साइड सामान वगैरह रख सकते हैं, बुकलेट वगैरह। ऊपर की साइड आपको आई आर वी एम भी मैनुअली एडजस्टमेंट के साथ ही मिलता है, ऑटोमेटिक वाला यहाँ पर नहीं मिलता है। लैंप मिल जाता है, ये हेलोजन के अंदर ही लैंप मिल जाता है, केबिन लैंप। फ्रंट शेड पर आपको मिरर मिल जाता है पैसेंजर की साइड, एंड ड्राइवर साइड आपको सिर्फ टिकट होल्डर मिल जाता है। एंड हैंडल्स वगैरह सिंपल वाले ही दिए गए हैं।
एडजस्टेबल हेडरेस्ट यहाँ पर नहीं है, फिक्स हेडरेस्ट है पीछे की साइड भी आगे की साइड भी। बाकी सीट्स भी यहाँ पर आपको फैब्रिक सीट अपॉस्ट्रोफी के साथ ही मिलती हैं। एंड यहाँ पर सीट जो है काफ़ी कंफर्टेबल रहने वाली है, अंडर थाई सपोर्ट भी डिसेंट इनफ बच जाता है, हेडरूम वगैरह लेग स्पेस वगैरह भी अच्छा खासा मिल जाता है। वही बात करेंगे रेयर साइड के कंफर्ट के बारे में, तो पीछे की साइड आपको यहाँ पर हार्ड प्लास्टिक मटेरियल मिलता है आगे के जैसा ही, पावर विंडो कंट्रोल्स मिल जाते हैं पीछे वाले के लिए और बॉटल होल्डर वगैरह प्रॉपर मिल जाते हैं। अब अंदर बैठ के बात करेंगे तो पीछे की साइड आपको कोई भी आर्मरेस्ट वगैरह इस मॉडल के अंदर नहीं मिलती है। एंड सीट का कंफर्ट काफ़ी अच्छा खासा है, सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट के साथ ये सीट आ जाती है। एडजस्टेबल हेडरेस्ट यहाँ पर नहीं दी गई है, पार्शियल ट्रे पीछे की साइड मिल जाती है। अंडर थाई सपोर्ट भी अच्छा खासा है, डिसेंट इनफ है, ज़्यादा अच्छा नहीं है। एंड लेग स्पेस वगैरह अच्छा खासा मिल जाता है। लॉन्ग राइड के लिए भी कंफर्टेबल कार है। तीन बंदे भी, तीन बच्चे जो है मेरे जैसे बैठ जाएंगे आराम से, बट अगर ज़्यादा मोटे मोटे हैं तो उन्हें शायद दिक्कत आ सकती है। बाकी हेडरूम मेरी हाइट के हिसाब से यहाँ पर आपको भर भर के मिल जा रहा है, आप देख सकते हैं काफ़ी सारा हेडरूम यहाँ पर बच जाता है। एंड सीट भी काफ़ी कंफर्टेबल ही रहने वाली है फैब्रिक सीट के साथ ही। तो भाई अगर आप भी कोई कार देख रहे हैं छः लाख के बजट में, तो ये कार आपके लिए, ये पर्टिकुलर मॉडल आपके लिए बेस्ट हो सकता है। वी एक्स आई मॉडल एकदम वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट रहने वाला है। बाकी अगर आप अपना बजट बढ़ा सकते हैं तो इस बजट रेंज में और भी काफ़ी सारी गाड़ी आती हैं काफ़ी ज़्यादा राइवल के साथ, बट इस कार की सेल मैच कोई भी नहीं कर पाता, इसीलिए ये कार इंडिया के अंदर मोस्ट सेलिंग कारों में से एक कार है, सबसे ज़्यादा बिकती है इंडिया के अंदर ये कार। तो भैया अभी आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि वैगन आर आपको कैसी लगती है। एंड अगर आप इस कार को लेने के बारे में सोच रहे हैं या फिर आपको कोई फ्रेंड इस कार को लेने के बारे में सोच रहा है तो ये वीडियो अपने उस दोस्त के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। बाकी गाइस ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ मैं लाता रहता हूँ, तो मेक श्योर आप चैनल से कनेक्टेड रहिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।
इंटीरियर बना लो।